भाईजान क्या अब आप हमें भी रोकेंगे?
भाई मैं तुम्हारा घर पे हूँ, इस वक्त मैं यहाँ ड्यूटी कर रहा हूँ, तो जल्दी से दोनों अपनी तलाशी करवाओ।
भाई क्या बोल रहे हैं, मैं आपका छोटा भाई हूँ और आप हमारी तलाशी की बात कर रहे हैं।
छोटे भाई तलाशी तो होके रहेगी, क्योंकि इस नाके से बगैर चेकिंग के कोई नहीं जा रहा। सिराज चेक करो इन्हें।
भाई ये ठीक नहीं कर रहे आप।
सिराज अच्छे से चेक करो इन्हें।
सर मैंने दोनों को अच्छे से चेक कर लिया है, कुछ नहीं है इनके पास।
सही, जा सकते हो अब तुम दोनों।
तू तो बड़ी बातें करता था कि मेरा भाई पुलिस वाला है, मुझे कोई रोक ही नहीं सकता, तो आज तो फिर तेरे ही भाई ने तुम्हें रोक लिया।
मैं पहले ही गुस्से में हूँ और तू मुझे मजीद गुस्सा दिला रहा है। मेहरबानी कर बातें ना बना, चुप हो जा।
चलो तुझे तो बाद में छेड़ लेंगे, अभी मुझे ज़रा जल्दी है, एक जगह से सामान उठाना है, चलो चलें।
सिराज तलाशी लो इसकी।
सर मैं मलिक शाहजेब साहब का मुलाजिम हूँ जो पुलिस में है।
तुम चाहे जिसके भी मुलाजिम हो, जल्दी से तलाशी करवाओ अपनी।
किधर रह गए हो? अभी तक घर गए नहीं सफाई करने के लिए?
सर मैं आपके घर ही जा रहा था, लेकिन यहाँ नाके पे मुझे पुलिस वाले ने रोक लिया है।
अच्छा, तुम बात करवाओ उनसे मेरी।
जी सर, ये बात करें।
सिराज तुम इसकी अच्छे से तलाशी करो। जी सर।
मैं डी एस पी मलिक शाहजेब बात कर रहा हूँ, क्यों रोका तुमने इसे?
सर डिपार्टमेंट की तरफ से ही तो ऑर्डर्स मिले हैं कि इन रास्तों से मंशियात जा रही हैं, तो इसीलिए मैंने इसको रोका है।
चलो कर लो तुम मेरे मुलाजिम की तलाशी, फिर फौरन आके मेरे दफ्तर में हाजिरी दो।
ओके सर, मैं आता हूँ।
सर इस बंदे के पास कुछ नहीं निकला।
चलो ठीक है, ये लो अपना मोबाइल और तुम जा सकते हो। सलाम सर, आपने मुझे बुलाया था।
वेल डन लड़के, तुम मेरे इम्तिहान में कामयाब हुए हो।
कैसा इम्तिहान सर? मैं कुछ समझा नहीं।
वो जो मुलाजिम के रूप में बंदा तुम्हारे पास आया था वो मैंने ही भेजा था।
अच्छा, आपने भेजा था, लेकिन क्यों सर?
वो इसलिए ताकि मुझे पता चले कि चौकी पे ड्यूटी सही से हो भी रही है या नहीं, और अब इस कारकर्दगी की वजह से डिपार्टमेंट तुम्हारी बहुत जल्द प्रमोशन कर देगा।
Thank you so much sir.
ठीक है, अब तुम जा सकते हो।
भैया thank you so much जो आज आपने हमें रोका और हमारी तलाशी ली, मुझे अब अक्ल आई है।
अब अकल आई है? मैं कुछ समझा नहीं, बल्कि मैं तो सोच रहा था कि उल्टा तुम मुझसे लड़ोगे।
जी भैया, वक्ती तौर पे तो मुझे गुस्सा आया था, लेकिन इस सब से मुझे अपने दोस्त की हकीकत पता चली है। और बात यूँ है कि
ये एक नंबर माल है और मैं इस बार पैसे भी उसी हिसाब से लूँगा।
रियाज, ऐसा क्या था इस शापर में, तूने एक चौक से लिया और दूसरे चौक पे आके दे दिया।
ये सुकून था, सुकून, जो कि मैं ज़रूरतमंदों में बांटता हूँ, जिसे आम अल्फाज में नशा कहते हैं।
रियाज, मुझे तो पता ही नहीं था तू ये काम करता है।
हाँ, मैं यही काम करता हूँ। पहले मुझे तेरी वजह से कोई फिक्र नहीं थी कि तेरा भाई पुलिस में है, लेकिन आज उसने तुझे नहीं बख्शा तो मुझे क्या छोड़ेगा।
हाँ यार, भाई है तो ऐसा ही।
अच्छा, तो तुम्हारा दोस्त इस काम में मुलव्विस है।
जी भैया, बस आप जल्द से जल्द उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करें, ये ना हो कि वो मज़ीद लोगों को नुकसान पहुंचाए।
वेरी गुड, जो ये सब तुमने बगैर डरे मुझे बताया। अगर बाकी लोग भी इसी तरह पुलिस डिपार्टमेंट के साथ कोऑपरेट करने लग जाएं तो इस मुआशरे में बुराई जड़ से ख़त्म हो जाए।
जी बिल्कुल भैया, आप ठीक कह रहे हैं।
चलो अब मैं जाके पुलिस स्टेशन इन्फॉर्म करता हूँ ताकि उनके खिलाफ जल्द से जल्द कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। इस वीडियो को सदका जारिया समझकर ज़रूर शेयर करें। हो सकता है आपका एक शेयर किसी की ज़िंदगी बदल दे।